आज मैं लेकर आई हूँ मुँह में घुल जाने वाली बहुत ही रसीली मावा गुजिया। ये गुजिया बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। इसमें कोई हमें ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ती। हम इसे बड़ी ही आसानी से घर पर बना के तैयार कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज हम मावा गुजिया की रेसिपी लेकर आए हैं। राधे राधे, स्वागत है Radha Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं। मावा गुजिया बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो बड़ी कटोरी मैदा और मोइन के लिए यहाँ पर लिया है एक छोटी कटोरी घी। घी हमें यहाँ पर मीडियम पिघला हुआ लेना है, ना ही ज़्यादा पिघला हुआ होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं हमने कैसा घी लिया है यहाँ पर। अब इसे बढ़िया से हाथों से मिक्स कर देंगे। तो देखिए मेरी मुट्ठी बंध रही है, हमें ऐसा ही मोइन हमारी गुजिया में चाहिए। इससे क्या होगा कि गुजिया बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे हाथों से मिक्स करते हुए इसका अच्छा से आटा लगा लेंगे। आटा हमें रोटी जैसा ही लगाना है, तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगा लेंगे। तो देखिए ये रोटी जैसा आटा मैंने लगा लिया है यहाँ पे। अब इसे यहाँ पर 10 मिनट के लिए ढककर रख दूँगी, इससे ये बढ़िया से सेट हो जाएगा। तो एक कोई बर्तन लीजिए, उसे ढककर रख दीजिए। अब दूसरी तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर लिया है एक पैन और इसमें एक चम्मच भर के मैंने यहाँ घी डाल लिया है। अब इसमें डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिए हैं काजू, बादाम और पिस्ता। इन तीनों को बढ़िया से भून लेंगे। भूनने से इनमें बढ़िया से खुशबू आती है और उनका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। तो आप थोड़ी देर इसे भून लें। अब यहाँ पर लिया है एक कटोरी भरकर नारियल का बुरादा। इसे भी थोड़ी देर के लिए हम भून लेंगे यहाँ पर। तो देखिए ये भून लिया है मैंने। अब लेंगे यहाँ पर हम मावा। मावा मैंने घर पर ही बनाया था। अब इसे भी थोड़ा सा गर्म करके नरम कर लेंगे। थोड़ी देर ही भूनना है हमें यहाँ पर, ज़्यादा नहीं भूनना है, बिल्कुल ये नरम हो जाए बस इतना सा ही। तो ये चलाते हुए भुनेंगे इसको। अब इन तीनों चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे यहाँ पर। हाथों से बिल्कुल एक सार हो जाए इस तरीके से मिक्स करना है। अब लेंगे यहाँ पर चीनी। तो चीनी मैंने यहाँ पर दो कटोरी ली है और इसे भी बढ़िया से डालकर मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो चीनी पिसी हुई भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पर पिसी हुई नहीं ली है, ऐसी ही डाली है। तो इनको मिक्स कर लिया है। अब इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डाल के भी इसे बढ़िया से हाथों से मिक्स कर लेंगे। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो मैंने मिक्स कर लिया है। अब चलते हैं डो की तरफ। तो देखिए हमारा डो ये सेट हो गया है। अब इसे बढ़िया से हाथों से मसलते हुए हमें इसको चिकना करना है। तो थोड़ी देर दो मिनट के लिए हमें इसे हाथों से बढ़िया से दबाते हुए मसलना है। तो ये बढ़िया चिकना हो जाएगा।
अब मैंने इसे चिकना कर लिया। अब थोड़ा सा आटा इसमें से हम तोड़ लेंगे और बाकी जो आटा बचेगा हमारा उसको हम एक साइड रख देंगे। इसे ढककर रखना है हमें, नहीं तो इसमें परत आ जाएगी। तो इसे ढककर रख दिया है। अब इस आटे का एक लंबा सा रोल बना लेंगे बढ़िया से। तो देखिए ये रोल तैयार कर लिया है। अब इसकी छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ना है हमें। तो ये सारी लोइयाँ मैंने तोड़ ली हैं। अब हाथों से जैसी रोटी बनाते हैं वैसी लोई हम यहाँ पर बनाकर तैयार कर लेंगे। एक एक करके सारी लोइयों को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने सारी लोइयाँ बना ली हैं। अब मैं चकली और बेलन से इसको बेलूँगी। आपको इसे एक जैसा ही बेलना है, ना ही ये पतली और ना ही मोटी, चारों तरफ बिल्कुल एक जैसा ही होना चाहिए। अब इसमें स्टफिंग भरेंगे हम। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पर स्टफिंग भरी है इसमें। अब थोड़ा सा लिया है ये पानी। पानी हम इस गुजिया के चारों तरफ लगाएंगे। इससे क्या होगा, ये बढ़िया से चिपक जाएगी और ये कढ़ाई में जाते ही खुलेगी नहीं। अगर ये खुल जाएगी तो हमारी स्टफिंग बाहर निकल आएगी और हमारी गुजिया ख़राब हो जाएगी। तो पानी लगाकर बढ़िया से इसे पलट कर हाथों से दबाते हुए हमें इसको बंद करना है। हल्के हाथों से दबाना है हमें, बढ़िया से बंद हो जाएगी तो ये खुलेगी नहीं। अब इस तरह की एक कांटा चम्मच लीजिए और इससे बढ़िया सी एक डिज़ाइन डाल दीजिए। मैंने यहाँ सांचे का यूज नहीं किया है, आप चाहे तो सांचे में डालकर भी गुजिया बना सकते हैं। मैं आपको वैसे ही डिज़ाइन डालकर दिखा रही हूँ। यहाँ पर मैं दो तरह की गुजिया की डिज़ाइन आपको दिखाऊंगी। तो देखिए एक तरह की डिज़ाइन हमने बना ली है, कितनी सुंदर लग रही है ये डिज़ाइन। अब मैं दूसरी गुजिया भी आपको बनाकर दिखाती हूँ। तो इसके लिए एक और लोई लेंगे और इसे भी बढ़िया से हम बेल लेंगे। यहाँ पर हमें एक, एक जैसा ही बेलना है। तो देखिए मैंने तैयार कर ली है। अब इसमें भी दो चम्मच हम स्टफिंग भरेंगे और इसमें भी थोड़ा सा पानी लगाएंगे और पानी लगाकर बढ़िया से इसे भी बंद कर देंगे। आप पानी लगाने का ध्यान ज़रूर रखें। अगर हम बिना पानी के चिपकाएंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। हमें लगेगा ज़रूर कि चिपक गई है, लेकिन जब हम इसे कढ़ाई में फ्राई करने के लिए डालेंगे तो ये खुल जाएगी। तो आप जब भी गुजिया या समोसा कुछ भी बनाएं तो पानी लगाकर ही चिपकाएं। तो देखिए मैंने इसे चिपका लिया है। अब मैं इसकी डिज़ाइन डाल के दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छे से हाथों से इसकी डिज़ाइन डाल रहे हैं हम। थोड़ा मुश्किल है, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो सीख जाएंगे। धीरे धीरे एक दो गुजिया में आप आसानी से सीख जाएंगे। बिल्कुल मार्केट जैसी डिज़ाइन आ रही है, जैसी हमें हलवाइयों के यहाँ से हम ख़रीद कर लाते हैं मार्केट से, बिल्कुल वैसी की वैसी ही डिज़ाइन हमने इस पर बनाई है और ये बहुत ही सुंदर सी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए अब फ्राई करके दिखाती हूँ मैं। मैंने यहाँ पर कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल हमें ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए और ज़्यादा ठंडा भी नहीं चाहिए, मीडियम गर्म होना चाहिए।
क्योंकि अगर ठंडा होगा तो ये ऑयली बनेगी और ज़्यादा गर्म होगा तो ये जल्दी ही सिक जाएगी और फिर ये नरम रह जाएगी, क्रिस्पी बिल्कुल भी नहीं बनेगी। तो आप गुजिया समोसा कुछ भी बनाएं तो ऑयल को हमेशा मीडियम गर्म ही रखें। इससे क्या होगा कि हमारे ये गुजिया और समोसा होते हैं क्रिस्पी बनते हैं। तो आप इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि ऑयल हमें हमेशा मीडियम आंच पे ही रखना है। तो इसे मैंने एक बार पलट दिया है। इसे हमें बार बार पलटते हुए फ्राई करना है और इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता, पाँच से सात मिनट में ही ये फ्राई हो जाती है। बार बार पलटते रहिए बिल्कुल, और ज़्यादा गोल्डन भी नहीं करना है हमें। तो देखिए ये मैंने दो तीन बार पलट दिया है और ये गोल्डन ब्राउन सी हो गई, तब इसे निकाल लेंगे हम, क्योंकि अगर ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कर देंगे तो ये बाहर आकर भी ये पकती रहती है तो और भी इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो हम इसे ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करेंगे, बस थोड़ा थोड़ा सा ही गोल्डन ब्राउन करेंगे। ये गर्म रहती है तो अपने आप में ही पकती रहती है ठंडा होने तक, तो इसका कलर अपने आप चेंज हो जाता है। तो मैं इसी तरीके से सारी गुजियाँ फ्राई कर लूँगी। तो अब चलते हैं दूसरी तरफ। यहाँ पर लेनी हमें कढ़ाई। अब हम बनाएंगे चाशनी। गुजिया के लिए चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक कढ़ाई रख ली थी मैंने और इसमें बड़ी कटोरी से भरकर चीनी डाल ली है। वजन में ये 500 ग्राम है और जिस कटोरी से हमने चीनी ली थी उसी कटोरी से हम पानी लेंगे। मेजरमेंट आप एक ही बर्तन से करें, क्योंकि गुजिया की चाशनी हमेशा पतली होती है, हमें गाढ़ी चाशनी नहीं चाहिए। तो जिस चीज़ से हम कोई से भी बर्तन, कप या कटोरी से चीनी लें, बस उसी बर्तन से हमें यहाँ पानी लेना है। तो मैंने कटोरी से मेजरमेंट किया है, तो एक कटोरी चीनी थी तो एक कटोरी ही पानी लिया है। अब इसे बढ़िया से चलाते हुए हम पकाएंगे जब तक इसमें उबाल ना आने लगे। बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है चाशनी। तो देखिए इसमें उबाल आ गया है। अब इसे दो तीन मिनट से और पकने देंगे और फिर गैस को बंद कर देंगे। तो बस देखिए ये चाशनी बनकर तैयार है। हमें बिल्कुल पतली सी चाशनी चाहिए थी। अब ये गुजिया हैं, इसमें डाल देंगे हम। आप एक बात का हमेशा ध्यान रखें, या तो आपकी चाशनी गर्म होना चाहिए या फिर गुजिया गर्म होना चाहिए, एक चीज़ गर्म होनी चाहिए। तो मैंने गुजिया पहले फ्राई करके रख ली थी, तो मेरी चाशनी गर्म है। अब इसमें मैं सारी गुजिया डालकर बढ़िया से पाँच मिनट के लिए हम इसी में रहने देंगे। इस गुजिया को दबाते हुए कर देंगे चारों तरफ से थोड़ी चाशनी पी ली। पाँच मिनट छोड़ देते हैं। देखिए कितनी सुंदर सी गुजियाँ बनकर तैयार हुई हमारी, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली है ये गुजिया। अगर आप इस होली इस गुजिया को बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होगी ये गुजिया, सभी को बहुत पसंद आएगी ये गुजिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस होली इस गुजिया को ज़रूर बनाएं। राधे राधे।